दोस्तों वागत कर दियाँ Canada study visa दे processing time नो लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट है जिन नहीं भी recent Decision Canada study visa दे आ रहे हैं सारे यां एप्लिकेशन दे प्रसेसिंग टाइम दे बच बड़ी कमी देखनों में रही है मैक्सिमम डिसीजन जेडे 15 तो पच्ची दे बच आ रहे है चाहे कोई फ्रेश एप्लिकेशन सम्मिट होई होए चाहे कोई एप्लिकेशन और फ्रेश तो बाद सम्मिट कीता गया होए ज्यादा तर डिसीजन जेडे ओओ 15 तो पच्ची दे बच ही आ रहे है तो एक इस साल दे शुरुआत दी अगर गल करिए जदो एलोए वेरिफिकेशन दा कम शुरू होया सी तो ओदो ए प्रसेसिंग टाइम अप टू 90 डेज तक चला गया सी ते क्योंके कई एप्लिकेशन दे एलोए वेरिफाई नहीं हो रहे सी वो एप्लिकेशन नों विड्रॉख किता गया तो बड़ा कोश्च स्टूडेंट ने पिछले समय दे विच सेन किता तो कितने किते जिडिया न्यूज एदा निया स्टडी बीजा नों लेके आ रही है उनना दे विचे कराहत पर ही खबर है भी स्टडी बीजा ता जिड़ा प्रसेसिंग टाइम हो बैक टू नॉर्मल हो गया ज्यादा तर डिसीजन पंदरा तो पच्ची दिन दे विच आ रह ही है दूसरी application हरपरेट कोड दूजिन ही काफी बीदा नर ओवरॉल फिटी टू परसेंटिज आ थे application इनन दी बाही दिन दे बीच अप्रूब हो यह आ रटीप कौर दी application शोड़ा दे विच अपरूव हे हर्मन सिंह दी अपलीकेशन है अगहारा देविच अ परूव हय तो ज्यादा तर application दि लग रहे हैं फिरभी कुश application जेड हो नीया वो background और चेक देबी चलंगा जानी है ज़्यादा तरो एप्लिकेशन जेडिया साल दे शुरू दे बिच सम्मिट हो या सी हाले तक उनना दे डिसीजन यहाई और कई एप्लिकेशन इदा निया सी जिनना दी जाता कॉले बनों टाइम देपर एलोई वेरिपाई नहीं किता गया इस उन्हादा प्रसेसिंग टाइम काफी कट हैं